आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, एक आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र की दिशा से 30 अंश कोण पर प्रवेश करता है, कण का पथ होगा। हमारे ऑप्शन हैं वृत्ताकार, कुंडलीनीवत, दीर्घवृत्ताकार, सरल रेखाएँ। तो आपका सही ऑप्शन है कुंडलीनीवत। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिशील आवेश उत्पन्न करता है। हमारे ऑप्शन है केवल वैद्युत क्षेत्र, केवल वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र, वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों, वैद्युत क्षेत्र एवं चुंबकीय क्षेत्र में से कोई नहीं। आपका सही ऑप्शन है वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया एक तार के लूप में से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स निर्भर नहीं करता है। हमारे ऑप्शन है लूप की आकृति पर, लूप के क्षेत्र पर, क्षेत्र की तीव्रता पर, क्षेत्र के सापेक्ष लूप का अभिविन्यास पर। तो आपका सही ऑप्शन है लूप की आकृति पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन तथा एक प्रोटॉन जिनकी गतिज ऊर्जाएँ समान हैं, एक समान चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत पर संक्षिप्त किए जाते हैं, पथ की त्रिज्या होगी। हमारे ऑप्शन है प्रोटॉन के लिए अधिक, इलेक्ट्रॉन के लिए अधिक, दोनों के लिए समान वक्री होंगे, दोनों पथ सरल रेखाएँ होंगी। तो आपका सही ऑप्शन होगा प्रोटॉन के लिए अधिक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न द्वारा किया जा सकता है। हमारा ऑप्शन है केवल gatiman avesh द्वारा, केवल बदलते हुए वैद्युत क्षेत्र द्वारा, या फिर दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही ऑप्शन है दोनों के द्वारा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोमेन किस पदार्थ में बनते हैं? हमारे ऑप्शन है प्रतिचुंबकीय, लौह चुंबकीय, अनुचुंबकीय, इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही ऑप्शन है लौह चुंबकीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव पर नीति कोण का मान है। हमारे ऑप्शन है 90 अंश, 0 अंश, 45 अंश, 60 अंश। तो आपका सही ऑप्शन है 90 अंश। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युत चुंबक बनाने के लिए सबसे उचित धातु है। हमारे ऑप्शन है गर्म लोहा, स्टील, तांबा, निकिल।
तो आपका सही ऑप्शन है निकिल। हमारा अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक शून्य होता है। हमारा ऑप्शन है चुंबकीय ध्रुव पर, भौगोलिक पर, प्रत्येक स्थान पर, चुंबकीय निरक्ष पर। तो आपका सही ऑप्शन है चुंबकीय ध्रुव पर।